इस क्वेश्चन में हमने सॉल्व करना है ये इक्वेशन और हमने फाइंड करनी है x की वैल्यू। हाँ, इन दोनों नंबर्स का एलसीएम ले लेंगे, फाइव आएगा, वन फाइव ज़ा फाइव, फाइव एक्स आर five x plus five one ज़ा फाइव, वन फोर ज़ा फोर इक्वल टू इन दोनों का एलसीएम लेंगे, थ्री आएगा, वन थ्री ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स x minus three one ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, वन वन ज़ा वन। अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, यानी five x plus four equal to six x minus one. यहाँ ब्रैकेट लगाएंगे, यानी थ्री यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, फाइव यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा। थ्री मल्टीप्लाई करेंगे, इसका मतलब है कि थ्री दोनों नंबर के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है। यहाँ मल्टीप्लिकेशन लिखें या ना लिखें एक ही बात है। इसके साथ हम लिख देंगे फाइव, यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। अब इसका जब ब्रैकेट आ जाए तो उस नंबर जो बाहर आता है उसका मतलब होता है कि ये इन दोनों नंबर के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है। थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन एक्स प्लस थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व इक्वल टू सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थर्टी एक्स माइनस फाइव वन ज़ा फाइव, और प्लस माइनस में माइनस आता है मल्टीप्लिकेशन में। यहाँ हम जो वेरिएबल्स हैं उधर उनको एक तरफ और कांस्टेंट को एक तरफ ले जाएंगे इक्वल साइड के। फिफ्टीन एक्स यहाँ प्लस थर्टी एक्स है, यहाँ के माइनस थर्टी एक्स हो जाएगा इक्वल टू माइनस फाइव, और ये यहाँ प्लस ट्वेल्व है, यहाँ के माइनस हो जाएगा। फिफ्टीन माइनस थर्टी या थर्टी माइनस फिफ्टीन करें तो फिफ्टीन आता है, और साइन हमेशा जब प्लस माइनस हो तो उसमें साइन जो बड़ी वैल्यू होती है उसके साथ जो साइन हो वही आंसर में आता है, यानी माइनस आ जाएगा। माइनस माइनस प्लस होते हैं लेकिन साइन हमेशा माइनस का होता है। ट्वेल्व प्लस फाइव सेवनटीन। यहाँ पे हम लिखेंगे x equal to minus seventeen divided by minus fifteen. यहाँ पे फिफ्टीन मल्टीप्लाई हो रहा है x के साथ, या इन दोनों के दरमियान मल्टीप्लाई का साइन होता है जो हम आमतौर पर नहीं लिखते। यहाँ x आ जाएगा, यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ के डिवाइड हो जाएगा। एक जो साइन जो सेम होते हैं यानी डिवीजन में वो कैंसिल हो जाते हैं। x equal to seventeen by fifteen, ये हमारे पास आ जाएगी x की वैल्यू।